Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से CTET के लिए है। आज इस वीडियो में हम लोग CTET पेपर फर्स्ट पर्यावरण अध्ययन के बारे में चर्चा करेंगे। इस वीडियो से पहले हम लोगों ने NCERT BOOK का क्लास फाइव और क्लास थ्री और क्लास फोर के लेसन वन से लेकर लेसन ट्वेंटी वन तक देख चुके हैं। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा होगा और साथ में आप CTET पेपर फर्स्ट की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। आज इस वीडियो में हम लोग NCERT BOOK क्लास फोर का लेसन ट्वेंटी टू से लेसन ट्वेंटी सेवन तक देखेंगे। इसके साथ ही मैं बता दूं कि पर्यावरण अध्ययन का ये लास्ट वीडियो है और टोटल वीडियोस पर्यावरण अध्ययन पे अभी तक बारह आ चुके हैं। और जो CTET पेपर फर्स्ट में पर्यावरण अध्ययन के जो क्वेश्चन आते हैं वो NCERT BOOK से ही आते हैं, तो सोच सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट ये टोटल ट्वेल्व वीडियोज़ हैं। प्लीज़ इन सारे वीडियोज़ को मिस मत कीजिएगा। एक बार आप इन्हें देख लीजिए, देखने के बाद प्रीवियस ईयर आप सॉल्व करके देख लीजिए और आपको पता चल जाएगा कि इनका इंपॉर्टेंस क्या है। तो चलिए बिना देरी के हुए आज लास्ट वीडियो पर्यावरण अध्ययन पे हम देखते हैं। लेसन ट्वेंटी टू यानी पाठ बाईस, दुनिया मेरे घर में। इस लेसन में कुछ ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं था, लेकिन हम चाहते हैं कि कोई भी पॉइंट छूटे नहीं, इसलिए इसमें भी जो मेन मेन स्टोरी था उसके छोटे छोटे पॉइंट्स निकाल के हमने रखा। तो चलिए पहला पॉइंट पढ़ते हैं। टीवी पर कौन सा प्रोग्राम देखें, इसके लिए होता है झगड़ा। भाई कहता है कि मुझे क्रिकेट देखना है, माँ न्यूज़ देखना चाहती है, आंटी सीरियल। वैसे तो देखा जाए माँ और आंटी दोनों बहुत अच्छी दोस्त हैं, लेकिन दोनों की पसंद अलग अलग है। छोटी सुसन गाने का प्रोग्राम, मैरिटा कार्टून, लेकिन चला किसका तो पापा का, और पापा का पसंद था फुटबॉल मैच। क्यों चला? क्योंकि पापा बोले कि हमें तो अभी टाइम मिलता है, यानी शाम के समय ही टाइम मिलता है, इसलिए चलेगा तो फुटबॉल चलेगा, और सभी ने फुटबॉल देखा। ये पहली स्टोरी थी। अगर दूसरी स्टोरी देखा जाए तो प्रतिभा अपनी सहेली के साथ सात बजे दौड़ते हुए घर पहुंच रही थी। क्यों पहुंच रही थी? क्योंकि उन्हें घर से बोला गया था कि सात बजे तक आपको घर ज़रूर पहुंच जाना है, यानी सात बजे शाम से ज़्यादा लेट नहीं होना चाहिए। लेकिन उसका भाई उसी समय संदीप और संजय नुक्कड़ पर दोस्तों के साथ खेल रहे थे, उन्हें घर जाने की कोई जल्दी नहीं थी। तो यहाँ पे लिंग विभिन्नताएँ दिखाया जा रही है, यानी रूढ़िवादिता यहाँ पे दिखाई जा रही है कि लड़कों लड़के का नियम अलग है, लड़कियों का नियम अलग है, लेकिन ये नहीं होना चाहिए। इसके बाद अगला स्टोरी था फली नाजू और उनके दोस्त पीलू मामी के साथ समुद्र तट पर पानी और रेत से खेले, फिर आकाशी झूले में चक्कर लगाएं, भेलपूरी खाई, गुब्बारे खरीदे, इसके बाद ठंडी ठंडी कुल्फ़ी भी खाई। कुल्फ़ी वाले ने गलती से सात के बजाय पाँच के ही पैसे मांगे, यानी पाँच कुल्फ़ी के ही पैसे मांगे, लेकिन मामी ने उसे सही हिसाब समझाया और सात के ही पैसे दिए, यानी सात कुल्फ़ी के ही पैसे थी। ये थी दूसरी स्टोरी। इसके बाद अगला स्टोरी था अक्षय का। अक्षय को अपनी दादी माँ से बहुत लगाव है। दादी माँ अक्षय के दोस्त अनिल को भी बहुत पसंद करती हैं, लेकिन उसके यहाँ कुछ भी खाने से मना करती है, यानी उसके यहाँ मना करती है कि अनिल के यहाँ कुछ भी आपको नहीं खाना है, ना कुछ भी पीना है। एक दिन क्या होता है कि बॉलीवुड का मैच वो लोग खेलते हैं और मैच के बाद सारे लोग थक जाते हैं और वो अनिल के घर जाते हैं। वहाँ पे अनिल की माँ और पानी पीने के लिए सबको देती हैं और बिस्किट वगैरह भी देती हैं, लेकिन वहाँ पे अक्षय फंस जाता है, वो सोच नहीं पाता है कि उसे पानी पीना चाहिए या नहीं। यहीं पे स्टोरी ये समाप्त हो जाती है। इसके बाद देखा जाए तो अगली स्टोरी है घेड़ू से संबंधित। घेड़ू के बड़े काका रुपये, पैसे और खेतीबाड़ी का सारा काम संभालते हैं और घेड़ू जो है वो चक्की खोलना चाहता है। क्यों खोलना चाहता है? गांव में एक भी चक्की नहीं है। घेड़ू बैंक से कुछ पैसे उधार लेकर आटे की चक्की लगाना चाहता है। उसने बाबा को तो मना लिया, पर बड़े काका उसकी एक भी सुनने को तैयार नहीं है। ये स्टोरी यहीं पे क्लोज हो जाती है। इसके बाद अगली स्टोरी है, मीना और रितु स्टापू खेलकर घर लौट रहे थे। चलो ना मेरे घर, ये कौन बोला? तो मीना बोली रितु से कि रितु चलो मेरे घर चलो। रितु ने मीना से अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली कि तुम्हारे मामा से मुझे डर लगता है, हाथ भी पकड़ते हैं तो मुझे अच्छा नहीं लगता। यह कहकर रितु अपने घर चली गई। तो यहाँ पे कुछ अलग तरह की स्टोरी मिली है। और रितु मीना के घर जाती है तो उसके मामा उसका कभी हाथ पकड़ते हैं। फिर उन्होंने इस स्टोरी में ये भी दिखाया है कि उसके मामा कहते हैं कि तुम रितु को बुला के लेके आना, उसे टॉफ़ी भी देना है। तो इस तरह की भी स्टोरी इसमें डाली गई है ताकि बच्चे खुल के अपनी बातें बता सकें। इसके साथ ही इससे संबंधित साइकोलॉजी का एक प्रश्न इस लेसन से आ सकता है, वो क्या आ सकता है? कुछ बच्चों के अनुभव रितु की तरह के ही हो सकते हैं। कक्षा में इन पर चर्चा होने से बच्चों को अपने अनुभवों के बारे में सोचने का मौका मिलेगा, इससे उनका धीरज भी बढ़ेगा और शिक्षक के प्रति विश्वास भी बढ़ेगा। तो यहाँ पे देखा जाए तो दो चीज़ आपको मिलता है, धीरज और विश्वास बढ़ाने के लिए वो इस तरह के अनुभव के लिए इस विषय पे चर्चा की जा सकती है। तो इस लेसन में महत्वपूर्ण इतने ही बिंदु थे। चलिए चलते हैं हम अगले लेसन पे। लेसन नंबर 23, लेसन का नाम है पोचमपल्ली। पोचमपल्ली एक ज़िला है आंध्र प्रदेश में। चलिए इसके मेन पॉइंट्स देखते हैं। पोचमपल्ली ज़िला आंध्र प्रदेश में गांव मुख्तारपुर है। इस ज़िले के ज़्यादातर परिवार बुनकर हैं, इसलिए इस बुनाई को पोचमपल्ली नाम से पहचाना जाता है। वाणी और प्रसाद के अम्मा अपा ने अपने परिवार के बड़ों से यह बुनाई सीखी है। और यहाँ पे बातचीत की जा रही है अपने परिवार के बड़ों से, यानी ये एक व्यवसाय है, पारंपरिक व्यवसाय से कह सकते हैं। यानी अगर देखा जाए तो बड़े से इनके अप्पा अम्मा सीखे, फिर उसके बाद वाणी और प्रसाद ने सीखा इसे। और यहाँ पे अगर प्रश्न बनना होगा तो किस तरह से बन सकता है, तो एक तो प्रश्न हो जाएगा कि पारंपरिक व्यवसाय इनमें से कौन है, या क्यों कहा गया है पारंपरिक व्यवसाय? क्योंकि ये परिवार बाई परिवार चलते आ रहा है, यानी पूर्वज से ये लोग सीखते हुए आ रहे हैं, इसी के कारण इसे पारंपरिक व्यवसाय कहेंगे। और ये घर में सीखा जाता है, जिसके कारण इसे पारंपरिक व्यवसाय कहते हैं। दूसरा इसमें क्वेश्चन क्या बन सकता है, तो इस बुनाई को पोचमपल्ली नाम से क्यों पहचाना जाता है, ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि जिस ज़िले का ये कहानी है, ये पोचमपल्ली एक ज़िला है और वहाँ के ज़्यादातर परिवार बुनकर हैं, इसीलिए इस बुनाई को क्या कहते हैं, पोचमपल्ली के नाम से जानते हैं। अगला पॉइंट है, पारंपरिक व्यवसाय अधिकतर घर में ही सीखे जाते हैं। इनमें पोचमपल्ली कारीगरी की तरह बहुत सारे हुनर सीखने होते हैं। अन्य पारंपरिक व्यवसायों जैसे कालीन बनाना, खिलौने बनाना, इत्र बनाना इत्यादि है। तो यहाँ पे क्या प्रश्न पूछा जा सकता है, तो यहाँ पे अगर CTET में प्रश्न पूछा जाना चाहिए तो ये पूछा जा सकता है कि पोचमपल्ली के समान अन्य पारंपरिक व्यवसाय निम्नलिखित में से कौन है। तो वहाँ पे आपको ऑप्शन देगा कालीन बनाना, खिलौने बनाना, इत्र बनाना या इनमें से सभी। तो आपको टिक करना होगा इनमें से सभी। इसके अलावा कुछ और होंगे तो उसे टिक नहीं करना होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं और इसमें चर्चा की गई है कि कैसे बनाते हैं पोचमपल्ली, जो बुनकर है वो कैसे तैयार करते हैं साड़ी वगैरह, इसके बारे में चर्चा की गई है। तो चलिए पढ़ते हैं अगला पॉइंट। अप्पा पोचमपल्ली शहर से धागे की लड़ियाँ लाते हैं। अम्मा लड़ियों को उबालते पानी में डालकर उनकी गंदगी और दाग धोती है। फिर सब मिलकर धागों को सुंदर रंगों में रंगते हैं और सुखाकर उनकी गट्ठी बनाते हैं। धागे की गट्ठियाँ करघे पर लपेटी जाती है, फिर इनसे कपड़े बुने जाते हैं। रेशम का धागा हो तो रेशमी कपड़ों, साड़ियों या सूटों के लिए कपड़े बुने जाते हैं। सूती धागे से भी साड़ियाँ, कपड़ों के थान और चादरें बुनी जाती है। करघे में कई साड़ियाँ होती है। डिज़ाइन के हिसाब से सुइयों का नंबर घटता बढ़ता है। कारीगर चमकदार रंगों की बहुत ही सुंदर पोचमपल्ली साड़ियाँ बुनते हैं। इन कारीगरों ने अपनी इस कला से इलाके का नाम दुनिया भर में मशहूर कर दिया है। रेशम लगातार महंगा होने और बड़े दुकानदार द्वारा बुनकरों को बहुत ही कम पैसा देने के कारण बुनकर यह काम छोड़ रहे हैं। अभी देखा जाए तो बुनकर यह काम छोड़ रहे हैं और वो अपना गांव छोड़ के दूसरे गांव में जाके कोई दूसरा काम कर रहे हैं। और इसमें अगला मेन पॉइंट है, भारत में कई इलाकों में कुछ खास चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे कुल्लू की साल, मधुबनी पेंटिंग, असम की सिल्क, कश्मीरी कढ़ाई। तो इसमें कैसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैं कुल्लू की क्या चीज़ ज़्यादा मशहूर है, या इसमें पूछा जा सकता है या मधुबनी में क्या प्रसिद्ध है, तो उसमें रहेगा आपका ऑप्शन मधुबनी पेंटिंग, असम की सिल्क, इसी तरह कश्मीरी कढ़ाई की चर्चा की जा सकती है। तो इस लेसन में महत्वपूर्ण यही पॉइंट्स थे। चलिए चलते हैं अगले लेसन पे, लेसन 24 दूर देश की बात।
इसमें जो मेन पॉइंट है वो मैं आपको बता देता हूँ। मलयालम में चिटप्पन, चिटप्पन किसको कहा जाता है? को पिता का छोटा भाई को कहा जाता है। कुजम्मा किसको कहा जाता है? तो पिता के छोटे भाई की पत्नी यानी चाची को कहा जाता है। और इसमें स्टोरी यह है कि आ, कुछ लोग अबू धाबी से भारत आते हैं। भारत में केरल एक जगह है, वहाँ पे ये लोग आते हैं। तो वहाँ पे आने के बाद वो लोग चर्चा करते हैं कि केरल में क्या डिफरेंस है, अबू धाबी में क्या डिफरेंस है, इसी के बारे में चर्चा की जाती है। और वो लोग हवाई जहाज़ से आते हैं, तो कुछ इसमें ये भी चर्चा की गई है कि आप लोग तो थक गए होंगे, तो वो लोग बताते हैं नहीं, दो घंटे का केवल समय लगता है वहाँ से आने में। तो चलिए वहाँ पे क्या क्या है अबू धाबी में उसके बारे में बातचीत कर लेते हैं। अबू धाबी और उसके आसपास के देश रेगिस्तान इलाके में हैं, वहाँ बारिश नहीं होती है। वहाँ रेतीली ज़मीन के नीचे तेल होता है, इसलिए वहाँ पेट्रोल आसानी से मिल जाता है। पानी से भी सस्ता है वहाँ पेट्रोल। अबू धाबी में सिर्फ खजूर के ही पेड़ दिखाई देते हैं। वहाँ देखा जाए तो वहाँ केवल खजूर ही खजूर दिखाई देंगे। अबू धाबी की मुद्रा दिरहम है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अबू धाबी की मुद्रा क्या है? तो दिरहम है। वहाँ ज़्यादातर अरबी भाषा बोला जाता है। ज़्यादातर गर्मी की वजह से वहाँ के लोग ढीले ढीले सूती कपड़े पहनते हैं और पूरा शरीर और सिर भी ढक कर रखते हैं। इसके बाद अगले पॉइंट पे चला जाए तो अगला पॉइंट है रेत के टीले। अबू धाबी में भारत हवाई जहाज़ से दो घंटे में आ सकते हैं। ऊपर से देखने पर रेत का रंग बदलता रहता है, कभी सफ़ेद, कभी भूरा, तो कभी पीला, कभी लाल, कभी काला। कभी-कभी उन्हें रेत के पहाड़ भी दिखाई देते हैं। उन्हें रेत का टीला भी कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं हम लोग? रेत का टीला भी कहते हैं। अब यहाँ पे देखा जाए तो कुछ प्रश्न थे नोट के विषय में, वो भी मैंने डाल दिया है ताकि सारे चीज़ इंक्लूड हो जाए। ये कौन से देश के नोट है? तो यहाँ भारत के नोट बनाया गया था, तो वहाँ पे तो आंसर ये भारत देश के नोट है। तुम कैसे जानोगे? तो नोट पर भारतीय रिजर्व बैंक लिखा रहता है। नोट पर किसकी तस्वीर बनी है? तो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की तस्वीर नोटों पे बनी है। क्या नोटों पर मूल्य के अलावा और भी नंबर लिखे होते हैं? हाँ, नोटों पर मूल्य के अतिरिक्त नोट के सीरियल नंबर भी लिखे होते हैं। क्या दो नोटों पर एक ही नंबर छपा हो सकता है? नहीं, दो नोटों पर एक ही नंबर छपा नहीं हो सकता है। एक दस रुपये के नोट को ध्यान से देखो, इस पर लिखी कितनी भाषाओं को तुम पहचान सकते हो? उत्तर इसका होगा, इसमें मैं हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत को पहचान सकता हूँ।
किसी एक नोट पर लिखे बैंक का नाम लिखो, तो उस पर बैंक का नाम होगा भारतीय रिजर्व बैंक। इसके बाद इसमें और भी प्रश्न थे और यहाँ पे तुलना किया गया था अबू धाबी और केरल के बारे में, तो उसको देख लेते हैं हम लोग क्या तुलना है। कुछ जलवायु और मौसम के बारे में, कुछ अबू धाबी में जलवायु है शुष्क एवं अत्यधिक गर्म, केरल में गर्म होता है लेकिन नमी युक्त होता है। इसके बाद पेड़ पौधे के बारे में चर्चा की गई है, तो खजूर होता है आपका अबू धाबी में, नारियल अन्य होते हैं केरल में। इसके साथ ही लोगों का पहनावा देख सकते हैं, आपको पिक्चर में दिखाया गया है, यहाँ ढीला होगा। और यहाँ पे इमारतें देख सकते हैं, कोई यहाँ इमारतें लंबी लंबी है, यहाँ देख सकते हैं छोटी छोटी बनाई गई हैं। सड़कों का वाहन देख सकते हैं कैसे है, यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ देख सकते हैं। यहाँ पे छोटी छोटी गाड़ियाँ हैं, यह बहुत अच्छी अच्छी गाड़ियाँ हैं, बहुत बड़ी बड़ी भी गाड़ियाँ हैं यहाँ पे। और इसके बाद खान पान की बात की जा रही है, तो खान पान में देखा जाए तो वहाँ पे आपको खजूर मिलेंगे, पराठे मिलेंगे, मीट मिलेगा, बिरयानी मिलेगा, चिकन बनेगा और कबाब मिलेगा। यहाँ पे इडली, डोसे, उत्तम मछली। और भाषा में देखा जाए तो वहाँ अरबी बोला जाता है, यहाँ भाषा मलयालम बोला जाता है। तो ये थे इस लेसन के महत्वपूर्ण पॉइंट्स। चलिए चलते हैं अगले लेसन पे। अगला लेसन का नाम है चटपटी पहेलियाँ। इसमें बहुत सारी पहेलियाँ दी गई हैं, उसे मैंने लास्ट में रखा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसे भी ज़रूर एक नज़र देखिएगा। केरल के आंगन में मसालों का बगीचा होता है। यहाँ तेज़पत्ता, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च आदि होता है। यानी वहाँ जो मसालों का बगीचा होता है वो आंगन में ही हो सकता है। और उसमें क्या क्या होता है, तो तेज़पत्ता होता है, छोटी इलायची होती है, बड़ी इलायची होती है, काली मिर्च इत्यादि होती है। गरम मसाला, कई मसालों का पिसा पाउडर जैसे जीरा, इलायची छोटी या बड़ी, लौंग, दालचीनी, तेज़पत्ता के पत्ते को मिलाकर हम लोग गरम मसाला बनाते हैं। अब हम बनाएंगे एक विशेष खाना। अगर आप भी खाना बनाने के इंटरेस्ट हैं तो ये बना के ज़रूर खिलाइएगा अपने घर पे। चलिए बनाते हैं हम लोग आलू की चटपटी चाट। देखिए कैसे बनता है। हमें चाहिए इसके लिए उबले हुए आलू, नमक, लाल मिर्च, अमचूर अथवा नींबू, भुना जीरा, काला नमक, गरम मसाला, हरा धनिया। सबसे पहले हम लोग चाट का स्वाद बढ़ाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उबला हुआ जो आलू है उसे छील लेंगे और उसमें डाल देंगे थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा, काला नमक, गरम मसाला। फिर जो आलू छिल छिला हुआ है उसके छोटे छोटे टुकड़े काट लें। इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च, अमचूर या नींबू डालें। आलू को अच्छी तरह से हिलाएं, ऊपर से काटा हुआ हरा धनिया डालें। अब बन गया आपका आलू की चटपटी चाट। खा के देखिए कितना टेस्टी है। इसके बाद चलते हैं पहेलियाँ जो हमने बताया था वो पहेलियाँ आपके सामने है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे भूलिएगा नहीं। कटी जाती पीसी जाती, भोजन तीखा खूब बनाती, खाने में जो ज़्यादा डल गई तो फिर मुंह से निकली सी सी, आँख नाक से निकले पानी, याद दिला दूँ सबको नानी। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो ये है आपका लाल मिर्च।
कूटी जाती पीसी जाती, खाने में पीला रंग लाती, तेल में मुझे मिलाकर दादी चोट लगे तो झट से लगाती, सबकी चोट को ठीक कराती, इसलिए मैं सबको भाती। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो इसका उत्तर होगा हल्दी। अगला पहेली है, काले काले मोती जैसी छोटी सी पर गोल हूँ, बारीक पीसी या दरदरी मैं तीखे स्वाद वाली हूँ, मीठे और नमकीन में मैं दोनों में ही डाली जाती हूँ। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो ये है आपकी काली मिर्च। इसके बाद अगला है, मैं पतला सा पर छोटा हूँ, भूरा भी हूँ और काला भी हूँ, गरम घी और तेल में मैं खुशबू फैलाता हूँ, दही और जलजीरे में भूनकर डाला जाता हूँ। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो ये होगा आपका ज़ीरा। अगला पहेली है, हरे रंग की ज़ीरे जैसी ठीक हाजमा रखती, खाने के बाद मुझे खाते मैं मुंह का स्वाद बढ़ाती। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो इसका आंसर होगा सौंफ। अगला है, कील जैसी दिखती हूँ पर मैं एक कली हूँ, चॉकलेट भूरे रंग की पर तेज़ खुशबू वाली हूँ, जब दर्द दांत में होता है तो मुझे दांत में रखते हैं। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो इसका उत्तर होगा लौंग। तो इस लेसन में बस महत्वपूर्ण पॉइंट यही थे। चलिए चलते हैं हम अगले लेसन पे। अगले लेसन का नाम है फौजी वहीदा, लेसन नंबर 26। यहाँ पे स्टोरी यह है कि जो लेखक हैं वो क्या करते हैं, एक छोटा सा इंटरव्यू जैसा बातचीत करते हैं फौजी वहीदा से और उनके बारे में सारी पॉइंट बताई गई है। उसको हमने एक जगह इकट्ठा करके लिखा है सारे पॉइंट्स को। ये चर्चा है किसके बारे में, तो लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म के बारे में। वहीदा को प्रिज्म नाम पापा से मिला। प्रिज्म ऐसा कांच होता है जो सात रंग दिखाता है। वे चाहते थे कि मैं भी यानी वहीदा प्रिज्म भी इसी तरह अपनी पहचान बनाए। वहीदा प्रिज्म जम्मू कश्मीर के रजौरी ज़िले के थाना मंडी नाम के बहुत छोटे गांव से हैं। उन्होंने यहाँ सरकारी स्कूल से पढ़ाई की। नानी के यहाँ रजौरी से इन्होंने बारहवीं की। ये तीन बहनें हैं। इनकी बहन जम्मू पुलिस में है। इन्होंने जम्मू मेडिकल कॉलेज से पाँच साल में एमबीबीएस की परीक्षा पास की। इनका बहुत ही बड़ा सपना था। स्कूल के समय ये कैंपों में भी जाती थी, पहाड़ों पे चढ़ती थी और गर्ल गाइड भी थी। डॉक्टर बनने के बाद सेना में भर्ती होने के लिए एक इंटरव्यू हुआ और छः महीने की ट्रेनिंग हुई। पहाड़ी होने यानी एक पहाड़ी थी और घूमने का शौक होने के कारण ये भारतीय नौसेना में डॉक्टर हैं।
और नौसेना के समुद्री जहाज़ पर काम करने वाली ये पहली महिला हैं जिन्होंने एक पूरी परेड की कमान संभाली। किसी भी सेना में ये बहुत बड़ी बात मानी जाती है। इनका मन पनडुब्बी में भी जाने का है, यानी इनका भी मन पनडुब्बी में भी उनको मौका मिलेगा काम करने का, तो वहाँ भी ये जा सकती हैं। परेड, जब परेड होती है तो पीछे चार टुकड़ियाँ चलती हैं। पूरी परेड में 36 निर्देश देने होते हैं। निर्देश इतनी ज़ोर से देने होते हैं कि सबसे पीछे वाली टुकड़ी के लोग भी सुन पाएँ, देखने वाले तक भी आवाज़ सुने जो मैदान के दूसरी तरफ बैठते हैं। इसके बाद चर्चा की गई है इसमें नौसेना के बारे में। नौसेना के हर जहाज़ पर फर्स्ट एड दी जाती है, जहां पर डॉक्टर और दो तीन सहायक होते हैं। ज़रूरी दवाइयाँ और कुछ मशीनें भी होती हैं। ये सब एक छोटे से कमरे में रखी रहती हैं। इसके बाद अगला चर्चा है नौसेना में काम करने वाले के बारे में। नौसेना में काम करने वाले डॉक्टर मेडिकल अधिकारी होते हैं। मरीजों को सिर्फ दवाई देने के साथ साथ जिम्मेदारी होती है कि सबकी तबीयत ठीक रहे। सभी अधिकारियों और नाविकों का चेकअप, इसके अलावा जहाज़ की साफ सफाई देखना, गंदगी और चूहों से बीमारियां फैल सकती है इसे भी देखना। इसके अलावा मेडिकल इमरजेंसी में क्या करेंगे, अगर कोई दुर्घटना हो जाए जैसे आग लगना हो तो क्या करेंगे, इसके लिए भी ये लोग तैयारियां करते हैं और लोगों को तैयार भी करते हैं। तो इस लेसन में महत्वपूर्ण पॉइंट्स यही थे। चलिए चलते हैं हम लास्ट लेसन पे, कोशिश हुई कामयाब। इस लेसन के बारे में मैं बता दूं, एक लड़की है जिसका नाम है चुस्कट। उसके पैर बचपन से ही ख़राब है, लेकिन वो स्कूल जाना चाहती है। जब वो 10 साल की होती है तो वो स्कूल जाने के लिए उसके पिताजी ले जाते हैं, लेकिन वो कभी-कभी लेके जाते हैं। क्यों लेके जाते हैं? क्योंकि ये स्टोरी है लद्दाख की और स्कूल कुछ ही दूर पे है, लेकिन उबड़ खाबड़ रास्ते से है, तो उसके पास पहियों वाली कुर्सी तो है लेकिन वो जा नहीं पाती है। इसी में मदद करता है एक लड़का, वो इनके घर पे आता है, वो बोलता है कि चुस्किट तुम स्कूल क्यों नहीं जाती हो? तो वो बोलती है कि मैं कैसे जाऊँगी और पापा मुझे रोज़ रोज़ नहीं ले जा सकते हैं। तो वो इसके लिए सोचता है और सोचते सोचते एक प्लानिंग करता है। वो वहाँ के स्कूल के प्रिंसिपल और शिक्षकों से मिलता है और वो अपने प्लानिंग के तहत ऐसा कुछ करता है कि चुस्किट खुद से स्कूल जा सके। तो चलिए इसमें देखते हैं कि क्या-क्या पॉइंट्स मिलते हैं। लद्दाख के स्किटपो पुल जहाँ स्कूल है पहुँचने के लिए सड़क से होकर, झील से होकर, पॉपुलर के पेड़ के पास से झील पार करें, फिर थोड़ी सी चढ़ाई करने के बाद आप पहुँच सकते हैं ये स्कूल। चुस्किट बचपन से ही चल नहीं पाती थी, वो पहियों वाली कुर्सी के सहारे चलती थी, लेकिन पिताजी रोज़ रोज़ उठाकर स्कूल नहीं ले जा सकते। अब्दुल यानी एक डाकिया है जो पत्र लेके आता है, ने उसकी मदद की और वो स्कूल के हेडमास्टर साहब और अन्य अध्यापकों से मिला तथा बच्चों के साथ मिलकर घर के सामने और पास वाली ज़मीन के उबड़ खाबड़ रास्ते को समतल किया। उन्होंने क्या किया कि जो घर के सामने जो उबड़ खाबड़ रास्ते थे वो एक बच्चों की टोली साफ की, फिर दूसरी जो ज़मीन है जो आपके ऊबड़ खाबड़ रास्ते हैं आगे में, उसको समतल दूसरे बच्चे किए। फिर शिक्षकों यानी जो आपके यहाँ के हेडमास्टर साहब हैं और अध्यापक हैं, उनसे मदद ली गई। उनकी मदद से लकड़ी की फट्टियों से नदी पर पुल बनाई गई। चुस्किट के अम्मा ले एक गर्मा गर्म चाय पिलाई और बिस्कुट भी खिलाए और उसके बाद वो आराम से स्कूल जाने लगी। और यहाँ पे दो तीन शब्द यूज़ किए गए हैं और CTET के ध्यान से देखा जाए तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लद्दाख में अमाले किसको कहा जाता है? तो माँ को कहा जाता है। अबाले पिताजी को, और मे मे ले किसको कहा जाता है?
दादाजी।
कहते हैं। तो आज हमारा Paryaavaran adhyayan से संबंधित टोटल लेसन कंप्लीट हुआ। अब केवल बचता है शिक्षण विधियाँ, तो वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलता रहेगा। जल्दी लाने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले हम कोशिश करेंगे कि वन से फाइव तक आपका टोटल मैथ जरूर कवर करवा दें, ताकि इस बार CTET आप हंड्रेड परसेंट जरूर क्वालिफाई हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें और प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। जो भी आपका ग्रुप है उस ग्रुप में ज़रूर शेयर करें ताकि सभी लोग एक साथ CTET क्वालिफाई हों। तो आज इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई लेसन के साथ। तब तक के लिए दे हमें विदा, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।